Dr.Sachin Goswami and I welcome you on my YouTube channel Dr.Sachin Goswami's English classes. दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि UP.TGT PGT का नोटिफिकेशन जल्द ही आने वाला है और प्रोबेबली ये उम्मीद की जा रही है कि जो ये नोटिफिकेशन है ये अक्टूबर के लास्ट में आ जाएगा या फिर नवंबर के फर्स्ट वीक में ये नोटिफिकेशन आने वाला है। और आपको पता ही है कि UP.TGT ENGLISH को लेकर हमारा ऑलरेडी एक BATCH चल रहा है और अब मैं आपको बताने वाला हूं, क्योंकि काफ़ी एप्लीकेंट्स मुझसे ये पूछ रहे थे, सर PGT ENGLISH का ऑनलाइन BATCH आप कब स्टार्ट करने वाले हैं। तो मैं आपको बता देता हूं कि UP.TGT ENGLISH के ऑनलाइन BATCH को लेकर अब आपका इंतज़ार ख़त्म हो चुका है, क्योंकि अब जो ये BATCH है ये मंडे से स्टार्ट किया जाना निश्चित है। तो मंडे से हम इस BATCH को स्टार्ट करने वाले हैं दोस्तों। तो UP.TGT ENGLISH का BATCH मंडे से स्टार्ट होगा और UP.TGT का हमारा करंट में BATCH चल रहा है, आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं। लेकिन अब आपके मन में ये डाउट होगा कि सर UP.TGT ENGLISH के BATCH में तो काफ़ी सिलेबस निकल गया होगा, कवर हो चुका होगा। तो पहली बात तो मैं आपको ये क्लियर कर दूं कि लिटरेचर जो एक लिटरेचर का जो टॉपिक होते हैं वो ऐसे नहीं होते कि अगर जो हमने पीछे का नहीं पढ़ा तो हम आगे कवर नहीं कर सकते। आप आगे उसको ईजिली ज्वाइन कर सकते हैं और जो पीछे के जो आपके टॉपिक्स निकले हैं उनको आपको एक तरह से दोबारा से पढ़ा दिया जाएगा। और इतना ही नहीं, जो सात आठ वीडियोस आपकी निकली हैं, हार्डली टेन हो सकती हैं, तो उनके आपको लिंक भी आपको सेंड कर दिया जाएगा। और अब मैं आप, अब आप ये सोच रहे होंगे कि सर टीजीटी का BATCH तो आपका पहले ही चालू हो गया था, तो फिर इतना कम सिलेबस कैसे हो पाया। तो मैं आपको बता देता हूं दोस्तों कि इसी बीच में मैं बहुत ही परेशानियों में घिरा रहा। फादर की तबीयत ख़राब हो गई थी, तो रोज़ हॉस्पिटल में रहना, वहाँ पर देखना, तो बहुत सारी परेशानियाँ मेरे साथ आईं। और फाइनली फादर, मेरे जो फादर हैं वो इस दुनिया में नहीं रहे, मैं उन्हें खो चुका हूँ। तो इस वजह से ये देरी हुई दोस्तों। लेकिन कहते हैं कर्म तो हमें करना पड़ता है, तो उस कर्म को करते हुए मैं एक बार फिर से आ चुका हूँ। और अब रीस्टार्ट मैंने टीजीटी क्लासेस वहीं से जहाँ पर मैंने ख़त्म की थी, तो छोड़ी थी, वहीं से स्टार्ट कर दी हैं। तो वो ज़्यादा वीडियोज़ नहीं निकली हैं, आप उसी BATCH को आप ज्वाइन कर सकते हैं। और आगे की वीडियोज़ में आपको, मतलब जो पीछे छूटी हुई वीडियोज़ हैं वो भी मैं आपको कराता रहूँगा। अब बात कर लेते हैं दोस्तों UP.TGT PGT ENGLISH की फ़ी क्या है। तो इसकी पेड क्लासेस की जो फ़ी है हमारी UP.TGT की, वो फोर थाउजेंड रुपीज़ है, जिसमें आपको नोट्स भी मिलेंगे और नोट्स आपके एड्रेस पर डिस्पैच किए जाएंगे। और आप नोट्स नहीं चाहते तो इसका हाफ फी आपको पे करना होगा टू थाउजेंड रुपीज़। ऐसे ही सेवन थाउजेंड रुपीज़ UP.PGT की है, जिसके साढ़े तीन हज़ार रुपये में आपको क्लास है और थ्री पॉइंट फाइव में ही आपके नोट्स हैं।
तो इस तरह से UP.TGT PGT ENGLISH की ये फ़ी है। और एक बात और मैं क्लियर कर देना चाहता हूँ, आपने थंबनेल में देख ही लिया होगा, मैं चाहता हूँ कि मेरे साथ केवल और केवल वो एप्लीकेंट्स जुड़ें जो वास्तव में टीजीटी की सीरियस तैयारी कर रहे हैं, जिनमें एक सच्ची लगन है और जो एक विल पावर के रूप में काम कर रहे हैं। जैसा कि मैं अपनी लाइफ में आइडियल लाइंस मानता हूं, जो लाइंस आइडियल हैं वो है I was ever a fighter so one fight more the best and the last. Robert Browning ने ये लाइंस कही थी अपनी कविता प्रोस्पिके में कि वो ये कहते हैं, act of looking forward poem का नाम है, मतलब प्रॉस्पाइस। और ये जो पोएम है इसमें उन्होंने कहा था कि I was ever a fighter so one fight more the best and the last. मैं हमेशा से एक योद्धा रहा था, एक युद्ध और लड़ूंगा और अपनी जिंदगी का ये मेरा सर्वश्रेष्ठ और आखिरी युद्ध होगा। तो दोस्तों, जो इस पंक्तियों को अपने जीवन में उतारने के लिए तैयार हों, जो वास्तव में एक ऐसी ही विल पावर रखते हों, वही अभ्यर्थी केवल यहां पर जुड़ें, क्योंकि मुझे आ, आपका रिजल्ट देना है और रिजल्ट मैं तभी दे सकता हूं कि जब मेरे गाइडेंस को आप फॉलो करें, आप मेहनत करें और मुझे एक रेस्पॉन्स दें, एक पॉजिटिव रेस्पॉन्स मिले आपका, तभी मेरी जो मेहनत है वो सफल हो पाएगी। तो केवल और केवल आपको मेहनत करनी है, गाइडेंस मेरा रहेगा और निश्चित रूप से सफलता मिलकर रहेगी, आप उस सफलता को बिल्कुल प्राप्त करेंगे। अब आप सोच रहे होंगे कि सर पता नहीं कैसा पढ़ाते हैं, कैसा नहीं पढ़ाते हैं, तो देखिए वो सबका नज़रिया होता है, हो सकता है कुछ लोगों को मेरा पढ़ाना समझ में आए ना, तो इसलिए मैं अपनी वीडियोस का डेमो जो है वो शेयर आपके साथ कर रहा हूं। इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं अपनी वीडियोस का डेमो शेयर कर रहा हूं, तो उस डेमो को आप देखिए अच्छी तरह से, उन वीडियोस को आप देखिए। तो तीन चार वीडियोस हैं जिनका मैं डेमो का लिंक यहाँ पर शेयर कर रहा हूँ, तो आपको लिंक पर क्लिक करना है और उन वीडियोस को आप आसानी से देख सकते हैं। तब आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि किस प्रकार से मैं पढ़ाता हूं। दोस्तों, क्योंकि मैं ये नहीं कहता कि मैंने ये पीएचडी की हुई है या फिर मैं ये कर रहा हूं, मैं वो कर रहा हूं। अगर जो मैं अपने आप को अप्रिशिएट करूंगा, ज़्यादा अप्रिशिएट करूंगा, तो आपको लगेगा कि ये तो ज़्यादा ही सर अपने आप को ओवर शो कर रहे हैं। तो मैं ऐसा कुछ नहीं करना चाहता, क्योंकि एक अच्छे शिक्षक की पहचान उसकी शिक्षा से होती है, उसके पढ़ाने के तरीके से होती है, उसके कंटेंट की नॉलेज से होती है, उसकी सब्जेक्ट नॉलेज से होती है। तो दोस्तों, अंदाज़ा आप खुद लगाएं कि मैं किस प्रकार से आपको पढ़ाऊंगा। तो आप मेरी वीडियोस को देखें, पूरा एनालाइज करें, उसके बाद डिसीजन लें। और मैं ये नहीं कहता कि केवल मेरी वीडियोस को देखें, आप जितने भी चैनल्स यूट्यूब पर हैं आप सभी की वीडियोस देखें और जहां आपको अच्छा लगे वहां आप ज्वाइन करें, चाहे वो भले ही मेरा चैनल हो या किसी अन्य का चैनल हो या फिर कोई अदर कोचिंग हो, वहां पर आप ज्वाइन करें, जो भी आपको अच्छा लगे। लेकिन एक बार उस लिंक पर जाकर वीडियो को देखें जरूर, जो डेमो क्लास है उसे जरूर देखें। अब दूसरी बात यह आती है कि तैयारी कैसे करें।
इसके लिए मैंने ऑलरेडी वीडियोस बनाई हुई हैं। Top five books for UP TGT PGT English के लिए मैंने आपको बताई है उस वीडियो में। उस वीडियो का लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देने वाला हूं, जो मैंने TOP फाइव BOOKS बताई हैं, जिसमें आपको बताया गया कि किस प्रकार से आप UP.TGT PGT की तैयारी करें और एक बार में ही इस एग्जाम को क्रैक कर सकते हैं, अगर जो आपने उन किताबों को पढ़ लिया। और इसके साथ-साथ मेरे अपने खुद के नोट्स भी हैं जिनको आप परचेज कर सकते हैं। दोस्तों, जो हमारा कोर्स है, कोर्स के साथ तो मैं वो प्रोवाइड कर ही रहा हूं। फोर थाउजेंड रुपीज़ का टीजीटी का कोर्स है, उसके साथ आपको नोट्स मिलेंगे। सेवन थाउजेंड का PGT का कोर्स है, उसके साथ आपको नोट्स मिलेंगे। और इसके अलावा अगर जो आप सेपरेट खरीदना चाहते हैं तो दो हज़ार में टीजीटी के और साढ़े तीन हज़ार में PGT के नोट्स आप मुझसे परचेज कर सकते हैं, जो कि लिटरेचर पोर्शन वन लाइनर दिया गया है और जो ग्रामर पोर्शन है वो पूरा डिस्क्रिप्शन में डिटेल में दिया गया है। वन लाइनर नोट्स ऐसे बनाए गए हैं कि वो पूरे ऑल ओवर इंडिया में जहां भी चार राइटर से क्वेश्चन आए हैं या फिर history of English literature term से क्वेश्चन आए हैं, उनको उसमें इंक्लूड किया गया है। इस प्रकार के नोट्स कि अगर मैं उनको ऑब्जेक्टिव पैटर्न में बनाता तो शायद चार सौ पाँच सौ पेज भर जाते, लेकिन वन लाइनर बनाया। और ये स्पेशली मैंने इसलिए बनाए कि इतना सब कुछ पढ़ना, इतनी किताबें पढ़ना एग्जाम के जस्ट पास में पॉसिबल नहीं हो पाता। और अब अगर जो आप रिफ्रेशर के रूप में उन नोट्स को पढ़ जाएं तो मैं कहता हूं कि आपको पूरा लिटरेचर जो है एक तरह से रियलाइव हो जाएगा आपके माइंड में। जो भी आपने तैयारी की है आप उसे रिकॉल कर पाएंगे ईजिली। तो उस तरह से वो नोट्स बनाए हुए हैं दोस्तों, तो आप उन नोट्स को परचेज कर सकते हैं। नोट्स परचेज करने के लिए आपको मेरे नंबर nine seven five six zero double five two double five पर कॉन्टैक्ट करना है। आप लाइव क्लास लेना चाहते हैं तो भी इसी number nine seven five six zero double five two double five पर आप मुझे कांटेक्ट करें। व्हाट्सअप नंबर भी यही है, कॉलिंग नंबर भी यही है, तो इस पर आप मुझे कॉल करें, कॉल करके कंफर्म करें और जल्द ही आप अपनी सीट कंफर्म करा लें, क्योंकि मैं लिमिटेड सीट रखने वाला हूं इसमें UP.TGT PGT BATCH में। और मुझे जो कैंडिडेट्स हैं वो वही कैंडिडेट्स चाहिए जो अपना फुली डेडिकेशन देने के लिए तैयार हो, जो तैयार स्टूडेंट्स हैं, जो वास्तव में एक सच्ची लगन से पढ़ रहे हैं और मेहनत के साथ तैयारी कर रहे हैं, वो मेरे चैनल से जुड़ सकते हैं। और इसके साथ साथ मैं आपको ये बात निश्चित रूप से कहता हूं कि आप जो है अगर जो मेहनत करेंगे, अच्छी तरह मेहनत करेंगे तो रिजल्ट आपके फेवर में आने वाला है, क्योंकि मैं आपको इस प्रकार से गाइड करने जा रहा हूं कि आप वास्तव में रिजल्ट प्राप्त करेंगे और अच्छा रिजल्ट प्राप्त करेंगे। अगर आपने पहले भी इस एग्जाम को दिया है और किसी कारण आप सफल नहीं हो पाए हैं तो चिंता मत कीजिए, क्योंकि संघर्ष जो है वो जीवन में आते रहते हैं, लेकिन हमें इन संघर्ष से ओवरकम होना है, इस संघर्ष को लांग जाना है और आगे वाली सीढ़ी पर पहुंचना है। तो इसके लिए मैं जाते-जाते अपनी कुछ पंक्तियां आपके साथ शेयर करना चाहूँगा, और वो उनके लिए जो स्ट्रगलर हैं उनको मैं शेयर करना चाहूँगा कि अपने उस स्ट्रगल से घबराना नहीं है, अभी आगे बढ़ना है, अभी तो आपको बहुत आगे जाना है और ये एग्जाम तो आप बीट करके रहेंगे। जीवन में संघर्ष हो भले, पर पार तू पा जाएगा। जीवन में संघर्ष हो भले पर पार तू पा जाएगा। कर हौसला बुलंद अपना, हर मुसीबत से टकराएगा। रहा है कठिन जीवन की, रहा है कठिन जीवन की, हर पग तू संभल कर बढ़ाएगा। पर इस ऊंची नीची राह पर तू लड़खड़ा ही जाएगा, तू लड़खड़ा ही जाएगा। कदम के लड़खड़ाने को समझना अपनी हार तू। जीवन में रास्ते ऐसे आते हैं हम लड़खड़ा जाते हैं, लेकिन कदम के लड़खड़ाने को समझना अपनी हार तू। अभी तो बस आरंभ है, स्नेह से स्वीकार तू, स्नेह से स्वीकार तू। तू रुक नहीं, तू झुक नहीं, तू रुक नहीं, तू झुक नहीं, यहाँ दुख से पहले सुख नहीं। तू रुक नहीं, तू झुक नहीं, यहाँ दुख से पहले सुख नहीं। जीवन इसी का नाम है, तू ठान ले उस लक्ष्य को जो करना तुझको काम है, जो करना तुझको काम है। तो दोस्तों अपना टारगेट निश्चित करो और अपना टारगेट जो आपका UP.TGT PGT का है उसे आप निश्चित कर लीजिए, सफलता आपको मिलेगी। और इस सफलता का एक छोटा सा स्रोत मैं भी बनना चाहता हूं ताकि मैं आपको गाइड कर सकूं और आप मेरे इस नाम को आगे ले जा सकें। Thank you very much, yours Dr.Sachin Goswami.